दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं ओनलाइन पैसा कमाना और पैसे को स्मार्टली इन्वेस्ट करना तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल नद भूलिए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अनिल और आज की इस वीड कर सकते हैं और बिड करने के बाद आपका जो भी जॉब आपको मिलेगा उस जॉब को आपको एक्जिक्यूट करना है और एक्जिक्यूट करने के बाद आपको जो आपका पैसा है वो आपके फ्रीलांसर अकाउंट में मिल जाएगा और वहां से आप उस पैसे को कैसे विड साइट पे रजिस्टर कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्लिक करना है I want to work यहाँ पर दो अपशन आ रहे हैं आपके पास I want to hire I want to work आपको क्लिक करना है I want to work पे दोस्तों यहाँ पर अपको हैं आपका email address डालना है ou joint freelancer पे klik करना है और आपका account जो है वो create हो जाएगा तो इहाँ पर मैं अपनी information fill कर देता हूँ यह मैंने information fill कर दिये हैं आपको मैं क्लिक करते हूँ join freelancer पे यहाँ पर आपको आपका user name choose कर ना है तो यहाँ मैंने मेरा user name जो है वो choose कर लिया है, अब मैं क्लिक करता हूं next पे, यहां पर आ रहा है select account type, I want to work, I want to hire, तो आपको click करना है I want to work पे, sign up success हो गया है आपका, अभी redirect कर रहा है as a new freelancer आपको इसकी website पे, तो यहां पर दोस्तों आ गए है welcome to freelancer.com, the world's largest online platform for finding jobs, तो यहां पर आपकी जो भी skill है, इसकी skill के according इसी तरह data entry से related 1510 job यहां पर available है, excel से related 1576 job available है, data processing, virtual assistant, web search, customer support, customer service, तो इस तरह से आप जो है, इसे choose कर सकते हैं और आप यहां देखेंगे, कि जो job आपने select करी, उस पे 6858 jobs जो है, वो match कर रहे हैं, अब इसके बाद आपको next step पे click करना है, तो दोस्तों यहां पर आपको pass name डालना है, और उसके बाद Hindi language के साथ साथ अगर आपको English आती है, तो English भी आप यहां पर choose कर सकते हैं, और उसके बाद आता है experience, यह आप beginner है, intermediate है, तो आप beginner कीजिए कि हमेशा intermediate select किया कीजिए, क्योंकि इस से job मिलने में थोड़ी से आसानी होती है, जैसे यहां पर मैंने स freelancers with plus membership are 427% more likely to be awarded a project, तो यहां पर अभी आपको नहीं करना है, क्योंकि अभी हमें free में करना है, यहां इसको नीचे skip for now पे click कर दीजिए, तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले आपको क्या है, कि एक verification required है, आपके email ID पर, एक email send कर दिया गया है freelancer से, तो उस email ID को सबसे पहले आपको verify करना है, तो आप अपने Gmail account पे जाके या जो भी आपने email दिया है, वहाँ पर जाके इस email को verify कर दीजिए, यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि freelancer से email आगया है, यहां पर मुझे करना है verify your email पे click, तो मैं यहां पर verify your email पे click करता हूँ, यहां पर आगया है your email address is now verified, यह वापस हम से पूछ रहा है, यह वापस इसकी for now पे click करना है, तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि जो skills आपने select करी थी data processing, data entry, excel, customer support, virtual assistant, article writing, इस type से जित्ती भी आपने skills select करी थी, उस skills के according जो projects हैं वो आपके सामने आ गए है, यहां पर हर project के सामने उसकी जो cost है, वो लिखी वी है कि कौन कितना pay करना चाता है, जैसे data entry work की बात करें, तो data entry work में बहुत simple task है, इसको मैं open कर लेता हूँ एक बार, और यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि 400 रुपए से 700 रुपए पर घंटा यह देने को तयार है, bidding ends in 6 days, 23 hours, तो यहां पर required skills क्या है सिर्फ excel, यानि कि I need you to fill in a spreadsheet with data, एक spreadsheet में यानि कि एक excel के अंदर data fill करना है, तो यहां पर simple सा task है यह वाला, तो यहां पर आपको क्या है कि आपकी जो skins है, क्योंकि अभी मैंने मेरा profile जो है वो complete नहीं किया है, तो यहां पर आप अपना जब profile complete करेंगे, तो यहां पर bid लगा क और आप जो है, वो पैसा कमा सकते हैं, यहां पर my projects में आपके जितने भी projects हैं, वो यहां पर आजाते हैं, messages में अगर कोई आपको message करता है, तो वो सारे के सारे messages आपको यहां पर दिखाई देते हैं, updates में recent updates यह है कि इस इस category में आधे मिनट पहले किसने क्या job डाला है, यह यहां पर दो मिनट पहले job डाला है, दो मिनट पहले, तो यहां पर यह different type के messages हैं, यानि कि जो updates हैं, वो यहां पर आते रहते हैं, यहां जाकी भी आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से अभी logo ने जो jobs हैं, वो डाले हुए हैं यहां पर करने के लिए, इसके बादा दोस्तों आपको आना है यहां पर, यहां पर आपको click करना है, view profile में जाके आप अपना profile जो है, वो completely manage कर लीजे, वहां पर सारी जो information से वो यहां पर डाल दीजे, balance के अंदर अभी 0 rupees आ रहा है, withdrawal funds पर आपको click करना है, funds को withdraw करने के लिए आपके अपने saving bank account में, तो withdrawal funds पर click कीजे, तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले जो information देनी होती है, वो आपको update your GSTN, तो यहां पर आप click कीजे, तो यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, कि text की information में GSTN डालना है, तो लेकिन आपके पास GSTN नहीं है, तो are you exempt from GSTN, तो यहां पर आपको click करना है, और यहां पर my aggregate turnover in financial is less than 20 lakh, तो आपको यह click करना है, और save reason कर देना है, तो अभी आपसे बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, कि आपको आपका GSTN update करना है, तो यहां पर दोस्तों आपको click करना है, और withdrawal funds पे जाना है, यहां पर दोस्तों जो different type के methods दिये गए हैं, वो है express withdrawal, no fees directly आपके local bank account में आ जाता है, तो मेरा जो मानना है दोस्तों और मेरी जो personal opinion है, आप यहां पर directly अपने bank account की information different जो freelancing website से उन पर share करने से अच्छा है, कि आप PayPal का account email address दीजिए और वहां पर अपना bank account link करके रखेंगे, तो PayPal से आपका जो पैसा है, वो सीधे आपके bank account में process हो जाएगा, तो rather than bank की information हर website डालने से अच्छा है, कि PayPal का address हर जगा डाल दीजिए, और PayPal पे आप जो है, अपने bank account को attach करके रखेंगे, और वहां से payment जो है, वो आप निकाल दीजिए, तो इस तरह से यहां पर आप PayPal के through जाकर, आप क्या कर सकते हैं, कि अपना payment जो है, वो निकाल सकते हैं, तो दोस्तों अगर इस पर आता है, या किसी भी website पर काम करता है, तो वो आसानी से उसको job मिल सके, मैं भी भी आप से यह कहना चाहता हूँ, कि आप जो है मेरी top 7 जो freelancing websites है, वो आप देख लीजिए video, और उसके अंदर जो top 5 websites है, सिर्फ उनी पे enroll करके उनी पर काम करिए, मेरा काम है आप को different websites के बारे में बताना, आपको अच्छा लगता है, तो आप इस पर भी जाके register कर सकते हैं, लेकिन मेरी personal opinion हमेशा यही रहेगी, कि आप 4-5 website पर register कीजिए, और सिर्फ उनी पर focus कीजिए, तो आपको कभी भी काम की कमी नहीं होगी, और काम की कमी नहीं होगी तो आपको पै करने वाद आपका दीन शूबोग